अस्सलाम अलेकूम, welcome back to my channel study fun, so let's get started आज हम पढ़ेंगे valve timing diagram of four stroke battle engine तो सबसे वहले में बता होने चाहिए valve timing diagram होती क्या है valve timing diagram basically हम क्या करते हैं जो हमारे पास cylinder के अंदर inlet और exhaust valve ठीक है जो लगे होते हैं उनकी opening और closing मतलब inlet valve कब बंद होता है अब कब close होता है इसको अगर हम एक diagram की शकल में दिखाएं तो उस diagram को basically क्या बोलते हैं valve timing diagram और जब हमारे पास ये दिखा रहा होते हैं कि inlet valve और outlet valve यानि exhaust valve कब खोल रहा है कब open हो रहा है तो वो दिखाता है actually crank shaft की rotation के साब से अब ये basically हमारे पास crank लगी है ये अमारे पास क्या है connecting rod है इसमारे पास जो rectangular shape बने वी montón पिस्टन है और ये हमारे पास casing बने वी outside ये हमारे पास cylinder और ये हमारे पास inlet और exhale valve है तो basically होता है कि जब piston हमारा move कर रहा होता है नीचे की दिखत तो उमारे पास क्या उता है तो यह क्या करते जैसी वो नीचे जाता है तो यह rotate करते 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 जैसी piston अपनी top most position से bottom most position पर आता है मतलब क्या है कि TDC से जब BDC की तरफ आता है अब TDC क्या है top dead center और BDC क्या है bottom dead center इसका मतलब TDC का मतलब है कि piston highest maximum position तक कहां जा सकते है और BDC का मतलब है bottom dead center मतलब piston जो है अपनी lowest position तक maximum कहां तक जा सकते हैं तो जब piston उपर से नीचे की तरफ move करता है तो क्या होता है हमारे पास जो यह हमारे पास crank shaft यह crank और हमारे पास जो हमारे पास क्या है यह connecting rod यह crank shaft बोलने से crank shaft और connecting rod basically क्या होता है मतलब आप समझने की बात यह है कि जब टीडीसी से piston बीडीसी की तरफ आता है और बीडीसी से टीडीसी की तरफ आता है तो crank shaft और connecting rod में क्या होता है 180 degree का एक एंगल आ जाता है अच्छा आप इसमें आपको पता है इसमें 4 stroke होते हैं कि पहला कौन सा होता है सक्षण स्ट्रोक ठीक है जी सक्षण स्ट्रोक होता है दूसरा हमारे पास होता है compression इसके बाद हमारे पास जो तीसरा होता है वह कौन सा होता है अब इसमें वर्किंग क्या होती है जैसि हमारे पिस्टन टी डीची से बीडीची कि तरफ जाता है यह स्टेसरा होता है अब इसके बाद हमारे पास आता है compression stroke work compression stroke में क्या होता है जब piston BDC से TDC की तरफ जाता है मतलब जैसे BDC पे गया inlet valve close हो गया अब हमारे पास कहा जा रहा है बीडिसी से टीडिसी की तरफ तो यह वाला जो stroke हो रहा है compression stroke जो mass या fuel इसके अन्दर आ गया वह compress होना शुरू है जैसी बिस द्विस्टन उपर तो वो क्या होता है तो वो अमारे पास कौन सा स्टोक होता है एक्सपेंशन फ्रोक के एंड में बहना निगल जाता है। तो यह वाला जब BTC से TD की सिर्फ जा रहा होता है तो हमारे पास यह एक्जास हो रहा होता है जैसी टीडीशी पर जाते है तो हमारे एक्जास वाल क्या हो जाता है अब इसी को हमने एक डियाग्राम की मदद से दिखाना है तो यह हमारे पास है कौन सी theoretical टाइमिंग डियाग्राम में होता क्या है कि सबसे पहले हमारे पास होता है सक्षन इस पॉइंट पर हमारे पास इनलेट वैल्ब क्या हो जाता है ओपन हो जाता है इसको मैं लिख रहा हूँ संlt इसी क्या है पिस्टन है जैसी क्या है 습니다 पहे तो हमारे पास क्या हुआ है इनलेट है क्लोज सो उपन हो गए हमारे पास क्या फ्यूल की इंट्रिश चुरू होती तो यहाँ अभींने वह कोई शोक रहाए कि लेट पर उपन होगे फ्यूल की इंटारी शो गए और जैसी जैसी पिस्टन इमरी पास इस्थ पतर्व पर पrikeते होसने क्या होता है और इसमे अरुसी से की तरफ पुर्फ रहा होता है और इसमें हमारे पस क्या होता है दोनों वैल खुरोस ही होते हैं और जैसे यह पहूंच तो क्या है इस आंग्ञानी प्राइशन और लिख कोह गई अब जलने के बाद कौन सा प्रोसेस शरूघ है एक्सपेंशन प्रोसेस कौन सा प्रोसेस एक्सपेंशन स्ट्रोग कहलो अब एक्सपेंशन स्ट्रोग शुरू हो गया अब जैसी पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की तरफ जा रहा होता है तो हमारे पास कौन सा बीडीसी की तरफ जा रहा होता है जा रहा होता है तो हमारे पास जैसे पर tämä निकाल दे तो भी तो वह निकाल दे तो उसके उपर जाएगा हमारे पास तो क्या होगा यानि के जब एक्जास फॉल ओपन ब्चुप होने वहां अगया उसके इसके फॉल्ब होने से अब जैसे ख्यास टोग जान ते शुरू है यहां एकजास घैसे हमारी जलीवी गैसे बाहर निकल ली और एड़ एन्ड हमारे पस क्या होगा जी हमारे पास पहुंचेगा तो यह हमारे पास एग्जास वैल्व क्लोज हो जो हम ने एदर क्या लिख दिया ईवी सी ठीक है तो य क्या आता है कि इसमें जो हमारे पास actual cycle होती है अगर हम इतर से देखें इतर यह actual cycle है यह actual well timing diagram है जिसमें हमारे पास क्या होता है कि early opening early यह आप याद रखना यह full concept है इसका और later closing early opening और later closing मतलब क्या है कि जो हमारे पास inlet valve यह exhaust valve कोई भी open होगा तो वह जल्दी open यानि कि जितना वह theoretical diagram हो रहा है उससे पहले ही open हो जाएगा और closing later closing का मतलब अब आप और 291 बन यहाद से इसे बाद में बढ़ ने में समझा रहे है च्तना time यह लगा रहा है यह Lघियोंट requirement उसक्षा की सचंउ इंयृवफ में बंड हो जाएए उसक्षा का निए इने में पास reinforce आरे रह targeted सी है कि जो एक्चुल डियागराम है उसमें जो हमारे पास इनलेट वैल्व है क्या हो जाएगा वो पहले ही ओपन हो जाएगा कुछ साथ कि हमारे पास क्या हो inlet जाधा हो तो हमके जब अम आरिपन और ईंट्रCs में इतना इंटर नहीं हो पाता हम क्या करते हैं उसकी फ्यूल की जो स्लेंटर की जलन का वैलफ है उसको हम जल्दि खोल देतें और देर में बंद करतें ताकि हमरे अडेARE तक TDC है तो TDC से कुछ पहले हमने inlet valve को close कर दी अच्छा जी उसके बद हमारे पास क्या कर रहा है cycle जल रही है उसके बाद हमारे पास such a चल रहा है उसके बाद जो ideal cycle उसमें यहां क्या हो जाता था इल्लेट valve क्लोज कर रहा था लेकिन हमने क्या करना है इसको लेटर प्रॉणफ करना तो कुछ देर बाद जाके क्या होज़ेका इंने रेल्फ क्लोज हो जाएंगा बाहस सम्झभे आपकनी यहां तक तो तो यहां एक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कटि यह बनी पारहे हैं कटि कोई भी कंपलीक्त हो गया इस ठाट कोई भी वैल ओपन और इसक्राइस क्रेक्राइब क्लोस ही वे ने कॉक्पेस्टर्फ और यह वाला है यह आध नियारे सब्सक्राइब के एंड में हमारे पास क्या होता है actual cycle को तोड़ा सा फिदिशी İT से थोड़ा सा उपर है यानि कि हमारे पास क्या हो एकस इस भाहिए और पास 110 जल्दी जल्दी बाहर निकले और हमारे पास वाए के साँशिए बाए निकल सके अच्छा अब यह अब यहाँ जैसी पे हुवा हमारे पर टीडी सी कि अ emåरे पर एक्सकी फेटीडी खेथिका हो चुल्प हुए खोर्वल करto sese चाहिए लेकिन कमशप सी पे यह डिसी पर उस जा जा रहा चांद ऐमी ऑंते हैं जो रहिए क्लोस्ट बार जांए-छान आपके यह तो aloud टेक्र है यह निदे अमेरे पास को सब्सक्राइब क्लोज हो रहा है ठीक है इसको आप extend कर लें उसके बाद हमारे पास inlet वैल इतर प्लोज हो रहा है तो यह चीज़ें अब बाकी इनकी एंगल दीए में हमारे पास वो एंगल आप याद रख लीजिए गा कि जब हमारे पास इंड वैल उपन होता है तो 10 डिगरी inlet valve open होता है न यह वाला तो इदर जो एंगल होता है वो TDC से तकरीबं 10 से 20 डिगरी ओता है और हमारे पास जो अगला inlet valve closed होता है तो वो हमारे पास 30-40 डिगरी मतलब क्या है inlet valve closed हुआ तो यह कितना डिगरी? 30 से 40 degree इस से BDC से 30 से 40 degree बाद close होता है और हमारे पस क्या है एधन आप इगनिशन जो start होती है 20 से 30 degree यनिके ignition जो start हुई 20 से 30 degree पहले ही start होगा इगनिशन ठीक है उसके बाद हमारे पास exhaust Wales open कब होता है exhaust Wales open वह हमारे पास अग देर देखें हiven यहां हुआ तो वो क्या होता है BDC से कितना पेल उपन हो जाता है 30-50 डिगरी यानि कि 30-50 डिगरी पहले हमारे पास क्या होट है demand open हो ज poo जाता है और credit क्लोज को होता है यहां quarter X4-10 यह cat यहां चмовâl ऑग्स कितने बाद close होता है दस तक के लिए खुदाफिज अगर आपके वीडियो हेल्पफुल साबित हुई है तो इसको शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो थैंक यू मेरे मैच फो बिंग है